हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल S M CLASSES में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे TGT PGT biology, NEET, BHU BSc, BHU BSc nursing और BHU BSc AG में पूछे जाने वाले एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक की, जो कि है अर्थवार्म, जिसका वैज्ञानिक नाम है Pheretima Posthuma. तो आज के इस वीडियो में हम केचुए से जुड़े हुए 75 प्लस MCQ सॉल्व करेंगे, जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। तो वीडियो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, किस जंतु का शरीर खंडित होता है? तो यहाँ पर चार अलग-अलग फाइलम दिए हुए हैं और पूछा हुआ है कि किस फाइलम के जंतु का जो शरीर होता है वो सेगमेंटेड होता है, यानी कि खंडित होता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड है एनिलिडा। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टू है, Pheretima Posthuma का वर्णन सर्वप्रथम किस प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक ने किया था? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा। तो आपको बता दूं कि Pheretima Posthuma का वर्णन करने वाले प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक थे के एन बहल, यानी कि राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, दक्षिण भारतीय केचुए का जंतु वैज्ञानिक नाम है। तो आपको बता दें कि जो दक्षिण भारतीय केचुआ है उसका जंतु वैज्ञानिक नाम है मेगा स्कॉलेक्स। राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन नंबर फोर है, केचुए का वर्ग है, यानी कि यह किस क्लास से रिलेटेड है? तो यह ओलिगोकीटा क्लास से रिलेटेड है। आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन टू। क्वेश्चन नंबर फाइव है, क्लाइटेलम किन खंडों में होता है? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो आपको बताना है कि केचुए में जो क्लाइटेलम होता है किन खंडों में स्थित होता है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड, चौदह, पंद्रह और सोलहवें वाले खंड में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, केचुए के जिस खंड में मुख स्थित होता है वह कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है पेरिस्टोमियम। तो केचुए के जिस खंड में मुख स्थित होता है उसे हम पेरिस्टोमियम कहते हैं। ऑप्शन थर्ड सही है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, केचुए में नर जनन छिद्र किस खंड में स्थित होते हैं? तो केचुए में नर जनन छिद्र अठारहवें खंड में स्थित होता है। राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन नंबर एट है, केचुए में क्लाइटेलमी खंड कौन से होते हैं? यानी कि क्वेश्चन घुमाकर पूछा हुआ है कि केचुए में क्लाइटेलमिक जो खंड है वो कहाँ पाया जाता है। तो अभी हम लोगों ने पीछे देखा था चौदह, पंद्रह और सोलह में। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड। क्वेश्चन नंबर नाइन है, केचुए के सभी खंडों में सीटी होती है केवल निम्न खंड को छोड़कर, यानी कि केचुए के किस खंड में सीटी नहीं पाई जाती है? तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर, प्रथम, अंतिम व क्लाइटेलमिक खंड में।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, फेरिटिमा का मादा जनन छिद्र किस खंड में होता है? तो यह चौदहवें खंड में होता है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। तो दोस्तों आपको बता दें कि फेरिथिमा में मादा जनन छिद्र कहाँ पाए जाते हैं, नर जनन छिद्र कहाँ पाए जाते हैं, क्लाइटेलम कहाँ पाया जाता है। तो इस टाइप के जो क्वेश्चन है बहुत पूछे जाते हैं, तो आप इन प्रश्नों को अच्छे से याद रखिए क्योंकि ये आपके आने वाले जितने भी एग्जाम हैं उन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, केचुए में खंड भवन होता है। तो आपका राइट ऑप्शन ऑप्शन फर्स्ट समखंडी भवन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, केचुए में कंकाल के समान कार्य किसके द्वारा होता है? तो यह होता है सिलोमिक द्रव्य के द्वारा। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, यदि केचुए को 40 प्रतिशत के ओ एच घोल में रख दिया जाए तो कौन सा अंग नहीं घुलेगा? तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पी एम टी में पूछा हुआ है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट है सी टी। यदि हम केचुए को 40 प्रतिशत के ओ एच विलयन में रख देते हैं तो जो सी टी है वो नहीं घुलेगा। अगला क्वेश्चन है, क्लोरेगोगन कोशिकाएं मिलती हैं। तो क्लोरेगोगन कोशिकाएं मिलती हैं केचुए की देह गुही द्रव में। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, केचुए में उपस्थित पोरफायरिन वर्णक का मुख्य कार्य है। तो केचुए में उपस्थित जो पोरफायरिन वर्णक है उसका कार्य है सूर्य के प्रतिकूल प्रभाव से बचाना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, केचुए में त्वचा की सतह पर उपस्थित जीवाणुओं को नष्ट किया जाता है। तो केचुए की त्वचा की सतह पर उपस्थित जीवाणुओं को देह गुही द्रव के द्वारा नष्ट किया जाता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, केचुए की देह गुहा यानी कि सिलोम का प्रकार होता है, यानी कि केचुए में किस प्रकार का सिलोम पाया जाता है? तो इसका राइट ऑप्शन है option second schizocoel. Question number eighteen है, केचुए में सिलोसेप्टा अनुपस्थित होते हैं। तो केचुए के जो सिलोसेप्टा होते हैं वो प्रथम चार खंडों में और नौवें एवं दसवें खंड के मध्य अनुपस्थित होते हैं। यानी कि आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है, टू और थ्री दोनों में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, केचुआ किसकी सहायता से गमन करता है? तो आपको बता दें जो केचुआ होता है वह सूख और पेशियों की सहायता से गमन करता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, केचुआ श्वसन करता है, यानी कि केचुआ किसके द्वारा श्वसन करता है? तो आपको बता दें कि केचुआ जो है वह गीली त्वचा के द्वारा श्वसन करता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, केचुए में प्रचलन में सीधे सहायक अंग है। तो राइट ऑप्शन है option first C T. Question number twenty two है, केचुए में प्रचलन में कौन सहायक होते हैं? तो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की ही तरह है, बस क्वेश्चन को घुमा दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है option four C T.
क्वेश्चन नंबर 23 है, किस जंतु में श्वसन होती है किंतु श्वसन अंग नहीं होते? तो दोस्तों ये भी केचुए से बनने वाला बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो केचुआ एक ऐसा जंतु है जिसमें श्वसन अंग नहीं होते परंतु श्वसन होता है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 24 है, केचुए में आंत्रभंज का कार्य होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर, पचे भोजन के लिए अवशोषण तल बढ़ाना। क्वेश्चन नंबर 25 है, केचुए की क्लोरेगोगन कोशिकाएं किस कार्य के लिए होती हैं? तो दोस्तों क्लोरेगोगन कोशिकाएं उत्सर्जन के लिए होती हैं। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 26 है, केचुए में क्रोमोफिल कोशिकाएं कहाँ मिलती हैं? तो आपको बता दें कि केचुए में जो क्रोमोफिल कोशिकाएं हैं वो मिलती हैं फेरिनेंजियल ग्रंथियों में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 17 है, केचुए का कौन सा अंग मनुष्य के गुर्दे के समरूप है? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है। तो केचुए की जो उत्सर्जिकाएं होती हैं यानी कि जो नेफ्रेडिया होती हैं वह मनुष्य के गुर्दे के समरूप होती हैं। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 28 है, केचुए में आंत्रवलन कौन से खंड से आरंभ होता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है, यह सत्ताईसवें खंड से आरंभ होती है। क्वेश्चन नंबर 29 है, केचुए की आहार नाल में क्यूटिकल की भीतरी सतह कहाँ होता है? तो ये होता है गिजार्ड में। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड। क्वेश्चन नंबर 30 है, क्लोरेगोगन कोशिकाएं कशेरुक जंतु के किस अंग के समरूप हैं? तो दोस्तों यह समरूप होती हैं यकृत के। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 31 है, फेरिटिमा में गिजार्ड का कार्य होता है, यानी कि केचुए में गिजार्ड का कार्य क्या है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है, भोजन को पीसने का कार्य करता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 32 है, केचुए का आंत्रवलन का क्या कार्य होता है? तो यह आंत की एपिथेलियम में अवशोषण तल को बढ़ाता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है। क्वेश्चन नंबर 33 है, केचुए की क्लोरेगोगन कोशिकाएं मनुष्य के किस भाग के समान है? तो अभी हमने पीछे इस क्वेश्चन को देखा था, इसी तरह का क्वेश्चन था। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड है, यकृत। क्वेश्चन नंबर 34 है, क्लोरेगोगन कोशिकाएं किस लिए होती हैं, यानी कि क्लोरेगोगन कोशिकाओं का कार्य क्या है? अभी पीछे भी हमने इस तरह के क्वेश्चन को देखा था। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड उत्सर्जन। क्वेश्चन नंबर 35 है, केचुए में रुधिर रंजक होता है। तो आपको बता दें कि केचुए के रुधिर में भी जो पिगमेंट पाया जाता है वो है हीमोग्लोबिन। तो याद रखिएगा कि इसमें भी मनुष्य की भांति इनके ब्लड में हीमोग्लोबिन पाया जाता है, तो आप गलत करके मत आइएगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, किस जंतु का रुधिर लाल होता है किंतु लाल रुधिराणु अनुपस्थित होते हैं? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड केचुआ। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, जनद व सेमिनल कोश में रुधिर इकट्ठा करने वाली वाहिनी है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर पार्श्व इसोफेजियल वाहिनी। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, केचुए में एक जोड़ी हृदय किन खंडों में मिलते हैं? तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड सात नौ बारह तेरह। और यह क्वेश्चन PGT में पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, निम्न में पृष्ठ वाहिनी रुधिर का लक्षण क्या होता है? तो यह प्रथम तेरह खंडों में रुधिर का वितरण करता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, केचुए में कौन सी बात सही है? तो पहला ऑप्शन है रुधिर नीला होता है, तो ये गलत है। दूसरा ऑप्शन है रुधिर लाल किंतु हीमोग्लोबिन प्लाज्मा में खुला होता है, तो ये आपका राइट ऑप्शन है, क्योंकि अभी पीछे आपने देखा था कि इनके लाल रुधिर होते हैं, ठीक है, परंतु इनमें लाल रुधिराणु नहीं होते। तो इस हिसाब से देखें तो हमारा राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, पृष्ठ नलिका में रुधिर का बहाव होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि जो केचुआ है, केचुए की पृष्ठ नलिका में रुधिर का बहाव किस ओर होता है? तो केचुए की नलिका में रुधिर का बहाव आगे की ओर होता है। तो आपका राइट ऑप्शन है option second. Question number forty two है, केचुए में रुधिर में कौन सा वर्णक होता है? तो अभी पीछे हम लोगों ने देखा था केचुए में क्या पाया जाता है, कौन सा वर्णक पाया जाता है, हीमोग्लोबिन और साथ ही साथ एरिथ्रोक्रुएनिन। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर, वन या थ्री। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, पार्श्व इसोफेजियल हृदय जोड़ते हैं। तो यह किसे जोड़ने का कार्य करता है? तो यह पृष्ठ नलिका, उच्च इसोफेजियल नलिका तथा अधर नलिका को। राइट ऑप्शन है option third. Question number forty four है, केचुए में किस प्रकार की तंत्रिका कोशिकाएं होती हैं? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो इसमें चालक, संवेदी, जोड़ने वाली, यानी कि ये सभी। राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर. Question number forty five है, निम्न में से कौन सी रचना केचुए में हार्मोन का स्राव करने में सक्षम होती है? तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड, प्रमस्तिष्क गुच्छक। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, फेरेंजियल उत्सर्जिकाएं किन खंडों में स्थित होती हैं? तो ये फोर फाइव सिक्स खंड में उपस्थित होती हैं। राइट ऑप्शन है option four. Question number forty seven है, केचुए में उत्सर्जक अंग होते हैं। तो केचुए में वृक्कक उत्सर्जी अंग होते हैं। राइट ऑप्शन है option second. Question number forty eight है, केचुए में कौन सी उत्सर्जिकाएं बाह्यमुखी होती हैं? तो जो त्वचीय उत्सर्जिकाएं होती हैं वो बाह्यमुखी होती हैं। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, केचुए में पटी वृक्कक होते हैं। तो केचुए में जितने भी पटी वृक्कक होते हैं वे सभी उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार होते हैं। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन वन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, केचुए के आंत्रमुखी वृक्कक कहाँ खुलते हैं? तो ये जो आंत्रमुखी वृक्कक होते हैं यह मुख गुहिका और आंत में खुलते हैं। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर, दो व तीन दोनों। क्वेश्चन नंबर 51 है, केचुए में नेफ्रोस्टोम कहाँ होता है? तो केचुए में नेफ्रोस्टोम होता है पट्टीय वृक्कक के पास। क्वेश्चन नंबर 52 है, खंडी उत्सर्गिकाओं की अंतिम नलिका कहाँ खुलती है? तो ये खुलती है एक जोड़ीय पट्टीय उत्सर्जी नाल पे, ऑप्शन टू। क्वेश्चन नंबर 53 है, फेरिटिमा के सेवन व नाइन खंड में कौन सी रचना होती है? तो सातवें और नौवें खंड पर पार्श्व हृदय होता है। क्वेश्चन नंबर 54 है, केचुआ होता है, यानी कि आपको बताना है कि केचुए में किस प्रकार का उत्सर्जन होता है, तो इसमें होता है ureotelic, option three. Question number 55 है, केचुए में पट्टी वृक्क उत्सर्जी पदार्थ कहाँ छोड़ते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर, आंत्र गुहा में। क्वेश्चन नंबर 56 है, पट्टी उत्सर्जिका तथा मैलपीजी नलिकाओं में समानता। तो दोनों में यह समानता है कि दोनों ही उत्सर्जी पदार्थों को आंत्र में डालते हैं, यही इनमें समानता है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57 है, केचुए के वृक्क की उत्पत्ति किससे होती है? तो केचुए की वृक्क की उत्पत्ति मेसोडर्मल लेयर से हुई है, तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड. क्वेश्चन नंबर 58 है, केचुए एवं मनुष्य में निम्न में से कौन सा लक्षण समान है? तो इसमें देखा जाए केचुए और मनुष्य दोनों यूरियोटेलिक होते हैं, तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है। क्वेश्चन नंबर 59 है, फेरिटिमा की स्पर्मेथिका यानी कि शुक्रधानियाँ होती हैं। तो शुक्रधानियाँ शुक्राणुओं के संचय के लिए अंग है, तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 60 है, फेरिटिमा में शुक्राणुओं का संचय कहाँ होता है? तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड, शुक्रधानी में। क्वेश्चन नंबर 61 है, केचुए में सहायक ग्रंथियां किन खंडों में स्थित होती हैं? तो यह 17 और 19 खंडों में स्थित होती हैं। राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड। अगला क्वेश्चन है, केचुए को स्पर्मेथिका कौन से खंडों में स्थित होती है? तो केचुए की जो स्पर्मेथिका है वह छः, सात, आठ, नौ यानी कि ऑप्शन वन सही है। अगला क्वेश्चन है, केचुए में क्लाइटेलम का मुख्य कार्य क्या होता है? तो केचुए में पाया जाने वाला जो क्लाइटेलम है जो कि तीन खंडों से बना होता है, इसका कार्य होता है कोकून का निर्माण करना। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है। क्वेश्चन नंबर 64 है, किसके जीवन में लार्वा नहीं होता? तो बात करें हम फेरिटिमा यानी कि केचुए की, तो केचुए में लार्वा नहीं पाया जाता, ऑप्शन फर्स्ट सही है। क्वेश्चन नंबर 65 है, केचुए में शुक्राणु जनन की प्रक्रिया होती है, यानी कि शुक्राणु जनन की प्रक्रिया केचुए में कहाँ होती है? तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है, शुक्राशय में।
क्वेश्चन नंबर 66 है, केचुए में निषेचन कहाँ होता है? तो राइट ऑप्शन ऑप्शन थर्ड, कोकून में। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 67 है, क्लाइटेलम का कार्य होता है। तो क्लाइटेलम का कार्य होता है कोकून का निर्माण करना। राइट ऑप्शन है option second. Question number 68 है, कौन सी कोशिका या ग्रंथि केचुए के अनिषेचित अंडों को पोषण प्रदान करता है? तो आपको बता दें कि जो एल्ब्यूमिनस ग्रंथि होती है यही अनिषेचित अंडे को पोषित करती है। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 69 है, यदि केचुआ अपने कोकून को अग्र सिरे के स्थान पर पश्च सिरे से निष्कासित करे तो, तो इस कंडीशन में क्या होगा कि कोकून में शुक्राणु नहीं आ सकेंगे या फिर हम कह सकते हैं कि निषेचन नहीं हो पाएगा। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, केचुए के कोकून का माप होता है। तो आपको बताना है केचुए के कोकून का माप कितना होता है। तो इसका माप होता है दो से लेकर दो दशमलव चार मिमी तक, यानी कि राइट ऑप्शन है option second. Question number seventy one है, केचुए में कौन सा अंग लगभग प्रत्येक खंड में मिलता है? तो आपको बता दें कि जो गुच्छिका है यह केचुए के प्रत्येक खंड में मिलता है। राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है, केचुआ किसानों का मित्र है क्योंकि, तो केचुए को किसानों का मित्र कहते हैं हम सभी जानते हैं, लेकिन क्यों है आपको यहाँ पर राइट ऑप्शन बताना है। तो राइट ऑप्शन ऑप्शन थर्ड, मिट्टी को उर्वर बनाता है, यानी कि मिट्टी की जो फर्टिलिटी है उसको बढ़ा देता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री है, यदि फेरिटिमा के बीसवें खंड से होती हुई एक अनुप्रस्थ काट काटे तो क्या होगा? तो यदि हम केचुए के बीसवें खंड से होती हुई अनुप्रस्थ काट काटे तो प्रोस्टेट ग्रंथि और आंत ये दोनों क्या होंगे, नष्ट होंगे। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है, दोनों दो तथा तीन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है, केचुए में क्या होता है? तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड, पार्श्व हृदय। और आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, केचुए के विषय में कौन सी बात सही है? तो आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है यह चिकनी सतह पर आसानी से रेंग सकता है, तो ये जो कथन है यानी कि ये जो बात बोली गई है ये गलत है, ठीक है। दूसरा है यह अनिषेचित अंडों के चारों ओर कोकून बनाता है, तो ये भी स्टेटमेंट गलत है। तीसरा है इसमें मस्तिष्क किंतु शीर्ष नहीं होता, ये ऑप्शन सही है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है, इसमें प्रचलन अंग नहीं होता। चौथा ऑप्शन दिया हुआ है, ये भी ऑप्शन गलत है। तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड है। तो दोस्तों आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। वीडियो से रिलेटेड या फिर किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डाउट है आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर से आपके क्वेश्चन का रिप्लाई करूंगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बगल में बेल आइकॉन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।